दोस्तों, ये कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हम रोज़ाना ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। हालांकि इन वर्ड्स को यूज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन क्या होता है कि जब एक वर्ड को हम दिन भर में कई बार यूज़ कर लेते हैं तो हम इस सिचुएशन से बोर हो जाते हैं। आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू बताती हूँ। अभी दो दिन पहले मेरी एक फ्रेंड का प्रमोशन हुआ। अब उसने इस बात को सात आठ दोस्तों के साथ शेयर किया और हर बार वो यही बोल रही थी, you know what, I am very happy I got the promotion, you know what, I am very happy I got the promotion. End of the day उसने मुझे कॉल किया और उसने मुझे ये बताया कि हर्षिता यार, एक ही वर्ड को बार बार यूज़ करके मैं बोर हो गई हूँ, तो इस पे कोई वीडियो बना देना। तो मैं उसे या आप सबको कैसे डिसअपॉइंट कर सकती हूँ? इसीलिए मैंने सोचा कि आज का टॉपिक यही रखते हैं, कुछ boring and over used words को रिप्लेस करते हैं और उसकी जगह कुछ नए वर्ड्स को ले आते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको सिखाने वाली हूँ पंद्रह boring over यूज्ड वर्ड्स के ऑल्टरनेटिव्स। इन्हें आप कैसे यूज़ कर सकते हैं with meaning and example sentences. आपको इनमें से कौन सा वर्ड सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताना। पहला ओवर यूज्ड boring word है बैड, यानी कि बहुत बुरा। इसकी जगह हम यूज़ कर सकते हैं दो ऑल्टरनेटिव्स, पहला टेरिबल और दूसरा अट्रोशियस। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो द वेदर वाज बैड, तो मैं कह सकती हूँ द वेदर वाज टेरिबल या फिर द वेदर वाज अट्रोशियस, मौसम बहुत ज़्यादा बुरा था। अगला वर्ड है nice. बहुत ज़्यादा यूज़ करते हो ना इस वर्ड का। This was nice, that was nice, the coffee was nice, the manager was nice. हर कोई nice का ओवर यूज़ करता ही है। nice का मतलब होता है अच्छा और इसके दो ऑल्टरनेटिव्स हैं, pleasant, delightful. Pleasant and delightful, ये है इसके ऑल्टरनेटिव्स। एग्जाम्पल देखते हैं। सपोज मुझे कहना हो कि उसकी जो मुस्कुराहट है, उसकी जो स्माइल है वो बहुत अच्छी है, she has a nice smile, तो मैं कहूँगी she has a delightful smile या फिर she has a pleasant smile. अगला वर्ड है बिग, यानी कि बड़ा। बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ किया जाने वाला वर्ड है ये। इसकी जगह हम दो बहुत ही अच्छे वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं, पहला मासिव और दूसरा इनॉर्मस। दोनों का ही मतलब होता है कोई भी चीज़ जो बहुत ज़्यादा बड़ी हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि वो घर बहुत बड़ा है, दैट हाउस इज़ बिग, तो मैं कहूँगी that house is enormous, that house is massive. अगला वर्ड है बिग का ऑपोजिट, दैट इज स्मॉल यानी कि छोटा। ऑल्टरनेटिव्स हैं टाइनी और पेटीट। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कहना हो कि कमरा छोटा है, द रूम इज स्मॉल, मैं कहूँगी द रूम इज टाइनी या फिर द रूम इज पेटीट। अगला वर्ड जो सबसे ज़्यादा ओवर यूज़ किया जाता है और बहुत ज़्यादा बोरिंग है इज़ हैप्पी यानी कि खुश। इसकी जगह यूज़ करो जॉयफुल, इलेटेड। फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे कहना हो कि मेरी फ्रेंड आज बहुत खुश है, my friend is very happy today, तो मैं कहूँगी my friend is very joyful today और my friend is elated today. अगला वर्ड हैप्पी का ऑपोजिट सैड यानी कि दुखी। इसकी जगह यूज करेंगे डिप्रेस्ड और मेलेंकली। फॉर एग्जाम्पल उस न्यूज़ को सुनने के बाद वो बहुत ज़्यादा दुखी हो गई। She felt sad after hearing the news. हम कहेंगे she felt depressed after hearing the news या फिर she felt melancholy after hearing the news.
अगर आप बिल्कुल बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक English सीखना चाहते हैं, वो भी एक्सपर्ट मेंटोर्स की गाइडेंस में, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करो। और अगर आपको English से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप सिंपली हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ताकि हमारे एक्सपर्ट ट्रेनर्स आपको गाइड कर सकें।
अगला वर्ड, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। जी हाँ, वर्ड है इंपॉर्टेंट यानी कि महत्वपूर्ण। इसकी जगह पे हम यूज करेंगे vital and crucial. Crucial. Example, अगर मुझे कहना हो कि पढ़ाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, it is important to study, तो मैं कहूँगी it is crucial to study या फिर it is vital to study. वो मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थी, बहुत ज़्यादा दिलचस्प थी। तो अगला वर्ड है इंटरेस्टिंग यानी कि दिलचस्प। इसे हम बहुत ज़्यादा ओवर यूज़ करते हैं, इसीलिए इसकी जगह यूज़ करेंगे दो बहुत ही मज़ेदार ऑल्टरनेटिव्स। पहला वर्ड फैसिनेटिंग, दूसरा कैप्टिवेटिंग। फॉर एग्जाम्पल, ये किताब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, बहुत ज़्यादा दिलचस्प है, तो instead of saying the book is interesting, मैं कहूँगी द बुक इज़ फैसिनेटिंग या फिर द बुक इज़ कैप्टिवेटिंग। मेरे घर के पीछे वाली जो बिल्डिंग है ना, वो बहुत पुरानी है, यानी कि बहुत ओल्ड है। ओल्ड है हमारा ओवर यूज वर्ड, जिसकी जगह पे हम यूज़ करेंगे एंशिएंट या फिर विंटेज। एंशिएंट या फिर vintage. For example, the building is old की जगह मैं कहूँगी द बिल्डिंग इज विंटेज या फिर द बिल्डिंग इज एंशिएंट।
अगला वर्ड है ओल्ड का ऑपोजिट यानी कि न्यू, नया, और ऑल्टरनेटिव्स हैं फ्रेश एंड इनोवेटिव। एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि उसके आइडियाज़ बहुत ज़्यादा नए हैं तो मैं कहूँगी हर आइडियाज़ आर इनोवेटिव या फिर हर आइडियाज़ आर फ्रेश। अगला वर्ड बहुत ही आसान है, ये वर्ड ही है ईजी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा साधारण और सिंपल। तो ऑल्टरनेटिव्स यूज़ करेंगे सिंपल और एफर्टलेस। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि ये टेस्ट बहुत ज़्यादा ईजी था, तो instead of saying the test was easy, मैं कहूँगी the test was simple and the test was effortless, बहुत ज़्यादा आसान टेस्ट था। ईजी का ऑपोजिट क्या होता है? हार्ड। यही है हमारा अगला ओवर यूज वर्ड जिसकी जगह हम यूज करेंगे डिफिकल्ट, चैलेंजिंग। दोनों ही बहुत मज़ेदार वर्ड्स हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि द टास्क वाज हार्ड, वो जो कार्य था, वो जो काम था, वो बहुत ज़्यादा मुश्किल था, तो मैं कहूँगी द टास्क वाज डिफिकल्ट और द टास्क वाज चैलेंजिंग। अगला वर्ड फास्ट, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़, और इसके दो ऑल्टरनेटिव्स हैं क्विक, रैपिड, बहुत ज़्यादा तेज़। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि वो कार बहुत ज़्यादा तेज़ थी, तो instead of saying the car was very fast, मैं कहूँगी द कार वाज क्विक और द कार वाज रैपिड। अगला वर्ड जो फास्ट का ऑपोजिट है स्लो, यानी कि धीमा, और इसके दो ऑल्टरनेटिव्स हैं लेजरली, स्लगिश। फॉर एग्जाम्पल, आज इंटरनेट बहुत स्लो है, the internet is slow today, the internet is sluggish today और द इंटरनेट इज लेजरली टुडे। अगला वर्ड smart. तुम बहुत smart हो, काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हो ना इस वर्ड को, वो बहुत smart है, ये बहुत smart है। इन दोनों को रिप्लेस करो इन दो ऑल्टरनेटिव से, intelligent, clever. For example, she is an intelligent student, she is a clever student. देखा कितना आसान है smart को रिप्लेस करना इन दो ऑल्टरनेटिव से। आज का हमारा आखिरी वर्ड है स्ट्रॉन्ग, यानी कि बहुत ज़्यादा मजबूत, जिसकी जगह हम यूज़ करेंगे दो अमेजिंग ऑल्टरनेटिव्स, पहला स्टर्डी और दूसरा रोबस्ट। फॉर एग्जाम्पल, अगर मुझे कहना हो कि वो जो ब्रिज है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, बहुत ज़्यादा मजबूत है, तो मैं कहूँगी दैट ब्रिज इज़ स्टर्डी या फिर दैट ब्रिज इज़ रोबस्ट। और वीडियो ख़त्म करने से पहले आपके लिए एक छोटा सा टास्क, मैं आपको देने वाली हूँ एक वर्ड जिसके दो ऑल्टरनेटिव्स आप मुझे कमेंट्स में लिखकर बताओगे, और ये वर्ड है वीक।
अगर आपका भी अच्छी English बोलने का सपना है ताकि आप अच्छी जॉब पा सको, अच्छे पैसे कमा सको, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरा फुल स्पोकन English course, जिसमें मैंने बिगिनर लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक स्टेप बाय स्टेप English सिखाई है और बोलने की प्रैक्टिस भी करवाई है। इसमें आपको रिकॉर्डेड लेसन्स मिलेंगे और साथ ही साथ लाइव क्लासेस ज्वाइन करने की ऑप्शन भी है। इसमें आपको नोट्स मिलेंगे, क्विजेस मिलेंगे, प्रैक्टिस ग्रुप होगा जिसमें स्टूडेंट्स ऑडियो और टेक्स्ट मैसेजेस में प्रैक्टिस करते हैं ताकि आपका फ्लुएंट English बोलने का सपना सच हो सके। आपके प्यार से मुझे इंडिया का most trusted online English coach का अवार्ड मिला है और इसी प्यार के लिए कह रहा हूं कि ये कोर्स जरूर ट्राई करो, आपकी लाइफ चेंज कर देगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिटेल्स फिल कर दो, हमारी टीम आपसे कांटेक्ट कर लेगी या फिर आप Awal English डॉट कॉम पर जाकर ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर होना है सफल तो फॉलो अव्वल।